Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I really hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। आज के वीडियो में बनाने वाली हूँ इस पुरानी सी शर्ट से जो यहाँ से थोड़ी सी फटी हुई है और इसका कोई यूज़ नहीं था तो मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। और इसको हम जो है स्लीव्स की तरफ से हम इसको सबसे पहले काट के निकालेंगे, यानी कि दोनों जो स्लीव इस शर्ट की है उसे हमें यहाँ पे काट के निकाल देना है। थोड़ी सी मेरी तबीयत ठीक नहीं थी दो तीन दिनों से, तो मैं ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बना, मतलब कुछ ऐसा वीडियो नहीं बना पाई हूँ। मैं इस शर्ट का ही रीयूज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आवाज़ से आपको समझ में भी आ रहा होगा कि मेरी तबीयत नहीं ठीक है, लेकिन आज मैं थोड़ा सा ठीक फील कर रही थी तो मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेके आई हूँ, जो कि मेरा काम है। तो यहाँ से जो जितने भी बटन इसमें लगे हुए हैं ना, उसे हमें सबसे पहले बंद करना पड़ेगा, जिससे हम जब इसकी कटिंग करेंगे ना तो ये बटन हमें बंद ही चाहिए होगी। तो इस तरीके से इसको फैलाएंगे, बराबर से रखेंगे और उसके बाद इसे बीच से फोल्ड करते हुए हम फिर एक बार फोल्ड कर देंगे। दो बार इसे फोल्ड करके इस तरीके से हमें इसे रखना है और मेजरमेंट करना है इसका। तो यहाँ पर मैं इस पर मेज़रमेंट कर रही हूँ इंची टेप से 11 इंच पर। तो यहाँ पे इंची टेप को पकड़ने के लिए नहीं था तो यहाँ पे मैंने चिमटी लगा दी है, जिससे कि इसे घुमा घुमा के हम इस पर मार्किंग करेंगे तो इसका जो है राउंड शेप हमें मिल जाएगा। तो इसी तरीके से हमें पूरी में मार्किंग कर लेनी है 11 इंच पर। इस तरीके से मार्किंग करनी है राउंड शेप में, और जहाँ मार्किंग कर रहे हैं हम वैसे ही इसकी हमें कटिंग कर लेनी है। तो ये जो शर्ट है वो राउंड शेप में आ जाएगी। जो लोग रेगुलर में सिलाई करते हैं ना, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी अच्छी है, परफेक्ट है। और आप लोग इस तरीके से अपने घर में इस शर्ट का यूज़ करके बहुत ही सुंदर सा फ्लोर सोफ़ा बना सकते हो। तो मैंने शर्ट का जो है राउंड पीस तैयार कर लिया है। अब हमें जो स्लीव्स है उसे कटिंग करनी है, सिंपल पट्टी निकालनी है सीधी सीधी सी। यहाँ पर इस स्लीव्स से जितनी भी पट्टियाँ निकल जाएंगी मैं उससे निकाल लूँगी। जितना भी जो रफ़ कपड़ा, मतलब जो मोटा कपड़ा आ रहा है, जो थोड़ा सिलन वगैरह है, उन सबको निकाल लूँगी। यहाँ पर फाइव इंच की मैं पट्टियाँ काट काट के तैयार करूँगी, दोनों स्लीव से जितनी पट्टियाँ मिल जाएंगी। तो यहाँ मुझे चार पट्टी मिल गई थी। बाद में थोड़ा सा मुझे और जोड़ लगा था, तो बाकी शर्ट के कपड़े जो थोड़े बहुत बचे थे उससे मैंने जोड़ लगाकर इसे रेडी कर लिया था। तो इसको हमें अभी सिलना है, इस तरीके से सिलना है पूरा, एक के ऊपर एक रख के इस तरीके से सिलते जाएंगे और फोल्ड करते जाएंगे, मतलब सबको ज्वाइंट कर लेना है हमें। तो मशीन पे मैं आपको बता देती हूँ, बहुत सारे लोग आपको ऐसे ही बता देते हैं, लेकिन मैं आपको प्रॉपर तरीके से इसको बनाना बता रही हूँ। आप इस तरीके से इसको सिल लेंगे, सारी पट्टियों को ज्वाइंट कर लेंगे। मैंने पाँच इंच की पट्टी काटी है, लेकिन किसी किसी पट्टी में थोड़ा थोड़ा ज़्यादा एक्स्ट्रा हो गया है, तो उसको हम यहाँ पर फिनिश कर देंगे, काट के निकाल देंगे, जिससे कि एक सीधी सी जो है यहाँ पर मुझे कपड़ा मिल जाएगा। सीधा कपड़े की हमें ज़रूरत है। तो इस तरीके से जितना भी थोड़ा सा टेढ़ा आ रहा था, उसे भी मैंने यहाँ पे काट के निकाल दिया है। जब हम ज्वाइंट करेंगे तो हमें आसानी हो जाएगी, कपड़ा टेढ़ा नहीं रहेगा। अब क्या करेंगे, जो राउंड पीस शर्ट का हमने बनाया था उसको लेंगे, उसे सीधी तरफ़ में रखेंगे और दोनों को सीधी तरफ़ अंदर रखते हुए किसी भी एक सिरे से हम यहाँ पर सिलाई स्टार्ट करेंगे। मैं फटाफट से आपसे सिलाई लगा के दिखा दे रही हूँ, जिससे कि मतलब आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। और मैंने यहाँ पर राउंड शेप करते हुए इस पर दो सिलाई लगाई थी, थोड़ा सा यहाँ पर जोड़ भी लगा था मेरा। जहाँ पर हमारा सेकंड राउंड का मतलब ये राउंड पूरा होगा, जहाँ पर इसका जॉइंट होगा, वहाँ पे हमें जितना एक्स्ट्रा कपड़ा आएगा उसको काट के हमें निकालना पड़ेगा। थोड़ा सा यहाँ पे एक्स्ट्रा आ रहा है ये, इसको हम काट के निकालेंगे। इसको यहाँ पर दोनों पट्टियों को रखते हुए हम सिलाई करेंगे। इस तरीके से सिलाई कर लेंगे और उसके बाद फिर हम यहाँ पर राउंड को फिनिश कर देंगे। इस तरीके से इसको भी कंप्लीट कर लेंगे सिलाई करके। तो ये हमारा नीचे का पोर्शन तैयार हो गया है और जो पट्टी हमने लगाई है वो राउंड शेप में यहाँ पर सिलकर तैयार हो गया है। अब दूसरा पीस शर्ट का जो है उसको भी ऊपर से हमें ज्वाइंट करना है। तो यहीं से मैं दूसरी सिलाई लगा दे रही हूँ, क्योंकि इस राउंड को मैंने दो दो सिलाई करके फिनिश किया है थोड़ा मजबूत करने के लिए। अब कहीं से भी हम कपड़े को इस तरीके से पकड़ेंगे और इस दूसरे पीस के शर्ट को भी इसी तरीके से इसमें ज्वाइन करके इसकी भी हम सिलाई सेम वैसे ही जैसे हमने नीचे लगाया था वैसे ही तैयार कर लेंगे। सारे बटन्स को खोल के इसे सीधा कर लेंगे। आपके पास चाहे जितनी सी भी कतरन हो आप इसमें भर के इसका तैयार कर सकते हो। जो लोग रेगुलर में सिलाई करते हैं उनके पास कतरन इकट्ठा होते रहता है तो वो इस तरीके से इससे फिलिंग कर सकते हैं। ये कभी भी आपका ख़राब नहीं होगा। जैसे जैसे आपके पास ये थोड़ा सा दबने लगेगा बैठने से तो आप इसमें थोड़ा और कतरन डालकर और इसे थोड़ा और कतरन डाल के आप इसको और फिर से वैसा कर सकते हो। तो मेरे पास जितना कतरन था, जो मैं बैग वगैरह बनाती हूँ उससे जो भी निकला था वो मैंने शर्ट में डाल के इसे फिल कर दिया है और इसका बटन बंद कर दिया है। आप चाहो तो इसमें पुराने कपड़े भी रख के इसको यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे कतरन डाल रही हूँ और इस तरीके से इसे पीट देंगे तो ये बराबर हो जाएगा। ये हमारा बहुत सुंदर सा फ्लोर सोफ़ा बन के रेडी हो गया है। तबीयत ख़राब होने की वजह से जल्दबाजी में मैंने यही वीडियो बनाई है। आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलती रहेगी। तब तक के लिए बाय बाय, मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अपनी राय कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। Bye bye, take care.